हम मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के begumganj तहसील में खड़े हुए हैं और एक ऐसी यात्रा पर लेकर चलते हैं जहाँ पर धार्मिक यात्रा है, आस्था, विश्वास और चमत्कार का संगम।
चलो अपनी धार्मिक यात्रा।
आस्था, विश्वास और चमत्कार की इस कड़ी में हम लेकर चलते हैं मध्य प्रदेश की सीमा से सटा हुआ सिद्ध क्षेत्र अमझरा की घाटी में, जहाँ पर विशाल काय पवन पुत्र हनुमान जी की सुंदर छवि में हमेशा सबको विजय भवा का आशीर्वाद देते हुए दूर दूर से आए भक्तों को दर्शन के लिए लंबी लंबी लाइनें लगी रहती हैं। तो चलिए हमारे साथ आपको लेकर चलते हैं हम आपको हनुमान जी के मंदिर अमझरा घाटी में। हमारी यात्रा शुरू होती है begumganj से। हम पहुंचते हैं राहतगढ़ होते हुए खुरई खिमलासा और खिमलासा मालथौन, फिर अमझरा घाटी, जहां पर मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा पर हनुमान जी का मंदिर है। अमझरा घाटी, अमझरा घाटी में हनुमान जी, माता अंजनी व सिद्ध बाबा शिवलिंग की प्रतिमाएं बनी हुई हैं। इस प्राचीन स्थल पर 10 दिवसीय बसंत पंचमी पर मेला लगता है। इस मेले के आयोजन में व्यवस्थाएं प्रशासनिक एवं राव साहब के परिवार नाराहट की देखभाल में ही होती हैं। मेले की तैयारी को लेकर मंदिर परिसर में मेला प्रांगण सफाई का विशेष ध्यान रखा जाता है। मेले में दुकानदारों को पानी, लाइट सहित अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं और इस वर्ष भागवत कथा, भागवत भजन कीर्तन भी होते हैं और मंगलवार के दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालु स्नान व दर्शन के लिए यहाँ आते हैं। यह काफी प्राचीन स्थल है जो विंध्याचल पर्वतों से घिरा हुआ है। जंगलों के बीच हनुमान जी का मंदिर बना है। मंदिर में शनिवार व मंगलवार को हजारों की संख्या में भीड़ भाड़ रहती है और भजन कीर्तन अनुष्ठान चलते ही रहते हैं। यहीं पर अंजनी माता को जादौन शाखा के क्षत्रिय यदुवंशी अपनी कुलदेवी मानते हैं। अंजनी माता कैला देवी का ही रूप है जो अलग-अलग कालखंडों में भक्तों द्वारा पूजी जाती है। राजा अर्जुन देव द्वारा स्थापित अंजनी माता का मंदिर करौली में पहाड़ी पर स्थित है। कहा जाता है कि नीदर गांव में स्थित गढ़ी में यदुवंशी राजा अर्जुन देव ने अपनी आराध्य श्री अंजनी माता की प्रतिमा को प्रतिष्ठित करवाई थी। करौली के राजवंश स्वयं श्री कृष्ण के वंशज माने जाते हैं। अर्जुन देव अपने समय की प्रतापी यदुवंशी शासक थे। उन्होंने मोहम्मद तुगलक द्वारा छीने गए मंडरालय किले को पुनः प्राप्त करने के लिए दुर्ग रक्षक को परास्त किया था और वहां से 5 किलोमीटर दूर नीरत में एक गढ़ी व सैनिक छावनी का निर्माण कराया था। अर्जुन देव अपने समय के प्रतापी यदुवंशी शासक थे। उन्होंने मोहम्मद तुगलक द्वारा छीने गए मंडरालय किले को पुनः प्राप्त करने के लिए दुर्गा रक्षक को परास्त किया था।
और यहाँ से पांच किलोमीटर दूर नीरद में एक गढ़ी व सैनिक छावनी का निर्माण कराया था। इस स्थान पर उन्होंने अंजनी माता की प्रतिमा स्थापित कराई थी और यहाँ की सुरक्षा की वीरबास नामक छावनी स्थापित कराई और 1348 ईस्वी में करौली की स्थापना के पश्चात माता जी के मंदिर को पहाड़ी पर स्थापित करवा दिया था। नीचे हनुमान जी का मंदिर बनवाया गया। लगता है मानो रामदूत हनुमान यहाँ पर अपनी मां के चरणों में विराजमान है। इस मंदिर में मंगलवार तथा शनिवार को श्रद्धालु विशेष रूप से आते हैं। नवरात्रों में भक्तों द्वारा हजारों की संख्या में आकर मां से मनौती मांगते हैं। यहाँ देव उठनी ग्यारस को विशाल मेला भरता है। पहाड़ी के समीप ही पंचानम नामक नदी स्थित है। यहाँ परंपरागत रूप से करौली मां का ब्राह्मण परिवार द्वारा पूजा पूजा करता चला आ रहा है। देव उठनी ग्यारस को भव्य मेले का आयोजन होता है। इस दिन भक्त पंचामा नदी में स्नान कर देवी के दर्शन कर मान्यता है कि ऐसा करने से असाध्य रोग दूर हो जाते हैं और मां चूने गोद फिर से भरती है। जिनको बच्चे नहीं होते हैं उनको बच्चे प्रदान करती है मां अंजनी माता।